नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप KVS PRT 2015 प्रश्न पत्र के मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग पार्ट का कंप्लीट paper solution देखने जा रहे हैं। अगर आप अभी तक जितने भी KVS PRT के पेपर हुए हैं सभी वर्षों को मिलाकर के उन सबका कंप्लीट paper solution detail में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या चौरासी से सत्तासी के लिए यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इन प्रश्नों के उत्तर देने के लिए नीचे दी गई सूचना को ध्यान से पढ़िए। जल्दी से पढ़ लेते हैं क्या सूचना दी गई है। किसी लोहार के पास लोहे के पांच वस्तुएं ए बी सी डी और ई हैं, जिनमें प्रत्येक का अलग अलग वजन है। ठीक है, चलिए यहां पर कुछ कंडीशंस दिए गए हैं। पहला दिया गया है ए का वजन बी के वजन का दुगना है, तो जिसका वजन ज़्यादा रहेगा मैं उसे ऊपर लिखूंगा और जिसका वजन कम रहेगा उसे नीचे लिखूंगा, ताकि एक क्रम हम लोग डिसाइड कर पाएं। ए का वजन क्या बोला जा रहा है, बी से दुगना है, तो ए को मैं ऊपर रख रहा हूं, जाहिर सी बात इसका वजन बी से दुगना होगा तो बी अब यहां पर हो जाएगा कहीं पर। ठीक है, आगे पढ़िए। दूसरा वाला दिया गया बी का वजन सी के वजन का साढ़े चार गुना है, यानी बी का साढ़े चार गुना है, यानी बी का वजन ज्यादा है, तो यानी कि सी कहीं ना कहीं इससे नीचे आएगा, सी कहीं ना कहीं इससे नीचे आएगा। मान लीजिए मैं यहां पर लिख ले रहा हूं सी। ठीक है, आगे पढ़िए। सी का वजन डी के वजन का आधा है, सी का वजन डी के वजन का आधा बताया जा रहा है, यानी कि आ, सी का वजन कम है, डी का वजन ज्यादा है, तो डी कहीं ऊपर होगा, डी कहीं ऊपर होगा, तो कहां होगा अभी क्लियर नहीं है। तो इसके लिए चौथा विकल्प पढ़िए, कहा जा रहा है कि डी का वजन ई के वजन का आधा है और सी से डी का वजन ज्यादा था, सी से डी का वजन ज्यादा था। मान लीजिए मैं डी को यहां पर रख रहा हूं और अगला क्या दिया गया था कि डी का वजन ई के वजन का आधा है, यानी कि ई अब ऊपर रहेगा डी से, ई ऊपर रहेगा डी से। और अंतिम वाला देखिए पांचवा दिया गया है कि ई का वजन ए से कम है, यानी कि ई ए से नीचे ही रहेगा। ये तो कंफर्म हो गया क्योंकि ई का वजन ए से कम है लेकिन सी से ज्यादा है, तो ई का वजन जो है वो सी से ज्यादा है, ई का वजन जो है वो सी से ज्यादा है, यानी ई सी के ऊपर रहेगा। लेकिन साथ ही साथ चौथा वाला भी देखिए, कहा जा रहा है कि डी का वजन ई के वजन का आधा है, यानी कि डी का कम है, यानी ई जो है वो यहां पर कहीं पर होगा, यहां पर होगा। ठीक है, ई यहां पर होगा। अब हमारा क्रम क्या बन गया, A B E D C. ठीक है, चलिए अब इसी क्रम को ध्यान में रखते हुए हमें प्रश्नों का उत्तर ढूंढना है। चौरासी नंबर का प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से किसका वजन सबसे कम है? तो सबसे नीचे कौन सा है, सी है, तो सी का वजन सबसे कम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी, तीसरा सी इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। पचासी नंबर का प्रश्न देखिए, ई का वजन निम्नलिखित में से किन दो वस्तुओं से ज्यादा है? तो किन दो वस्तुओं से ई का वजन ज्यादा है? तो डी और सी से ज्यादा है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा।
छियासी नंबर का प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस वस्तु का वजन सबसे ज्यादा है? तो ए का सबसे ज्यादा है, तो ऑप्शन नंबर एक सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया, वस्तुओं के वजन का सही घटता हुआ क्रम निम्नलिखित में से क्या होगा? तो ऊपर सबसे ज्यादा वाला था और नीचे सबसे कम वाला था, यानी घटता हुआ क्रम कैसे बनेगा? ऐसे बनेगा A B E D C. दिए गए विकल्प में देखिए A B E D C option number एक में दिया गया, ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, रॉबिन कहता है कि यदि जय मुझे चालीस रुपए देता है तो उसके पास, किसके पास? जय के पास, जय के पास अतुल से आधे पैसे होंगे, लेकिन यदि अतुल मुझे चालीस रुपए देता है, ये कौन बोला है? रॉबिन बोल रहा है, तो हम तीनों के पास बराबर पैसे होंगे। अब हमसे ये पूछा जा रहा है रॉबिन, जय और अतुल के पास कुल मिलाकर के कितने पैसे हैं। ध्यान से समझिएगा, यहां पर मैं मान ले रहा हूं रॉबिन हो गया, यहां पर जय हो गया और यहां पर अतुल हो गया, और इनके पास जो पैसे हैं, रॉबिन को मैं एक्स रुपए मान ले रहा हूं, जय के पास मान लीजिए वाई रुपए हैं और अतुल के पास मान लीजिए जेड रुपए हैं। अब पहला कंडीशन देखिए क्या बोला जा रहा है, यदि जय मुझे चालीस रुपए देता है, किसको? रॉबिन को। रॉबिन को जब जय जिसका, जिसके पास पैसा वाई था, जब चालीस रुपए रॉबिन को दे देगा तो जय के पास कितना बचेगा? वाई रुपया पहले से था, चालीस रुपया दे दिया तो वाई माइनस चालीस तो बचेगा, ठीक है, इतना बचा जय के पास। अब ये कहा जा रहा है कि उसके पास यानी जय के पास अतुल से आधे पैसे होंगे। अतुल के पास कितना पैसा था? जेड पैसा था, तो जेड अतुल के पास है। अब कहा यह जा रहा है कि जय के पास जो कि इतना रुपया बचा, ये जेड से यानी कि अतुल के पैसे से आधा है, ये आधा है इससे, तो जब हम बीच में बराबर लिख रहे हैं तो यहां पर दो से गुणा करेंगे तभी तो दोनों इक्वल होगा, यानी एक कंडीशन ये हो गया। दूसरा कंडीशन पढ़िए, लेकिन यदि अतुल मुझे चालीस रुपए देता है, अतुल जब रॉबिन को चालीस रुपए देगा तो अतुल के पास अब कितना बचा, जैसे अतुल यानी जेड में से चालीस रुपए हम लोग निकाल दे रहे हैं, जेड में से चालीस रुपए निकाल दे रहे हैं और रॉबिन को दे दे रहे हैं, तो रॉबिन के पास कितना हो जाएगा? पहले एक्स था, अब चालीस रुपया और रॉबिन को मिल गया तो एक्स प्लस चालीस हो जाएगा, ठीक है, एक्स प्लस चालीस हो गया, और अतुल के पास कितना बचा? जेड माइनस चालीस बचा। तो कहा यह जा रहा है तो हम तीनों के पास बराबर पैसे होंगे। अब यहां पर देखिए रॉबिन के पास एक्स माइन एक्स प्लस चालीस हो गया और जय के पास पहले से वाई रुपया था, और अ, अतुल के पास जब चालीस रुपया उसने दे दिया तो जेड माइनस चालीस हो गया, ये दूसरा कंडीशन हो गया। अब इन्हीं दोनों को सॉल्व करके हम लोग को एक्स वाई जेड का मान निकालना है और उन तीनों को जोड़ देंगे तो हमें तीनों के पास कितने पैसे थे ये हमें पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए पहले इक्वेशन को मैं अगर सिंप्लीफाई करूं तो क्या लिख सकते हैं, देखिए मैं टू से मल्टीप्लाई करके और पक्षांतर भी कर ले रहा हूं। देखिए टू वाई माइनस अस्सी होगा तो अस्सी को मैं इधर पक्षांतर कर रहा हूं और जेड को इधर ला रहा हूं, तो टू वाई माइनस जेड बराबर माइनस अस्सी उधर जाकर के प्लस अस्सी में कन्वर्ट हो जाएगा। यहां तक क्लियर। अब ध्यान से देखिएगा ये इक्वेशन है वाई और जेड में, इसलिए यहां देखिए वाई और जेड में दूसरे इक्वेशन को मैं लेकर के चल रहा हूं तो क्या हो जाएगा, वाई और जेड को इधर पक्षांतर करेंगे तो वाई माइनस जेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वाई माइनस जेड और बराबर का माइनस चालीस बचेगा। अब देखिए दोनों इक्वेशन को मैं घटा रहा हूं, घटाने से क्या होता है, चिन्ह बदल जाता है, तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस था तो प्लस हो जाएगा और यहाँ माइनस था तो प्लस हो जाएगा। यहाँ ऊपर माइनस जेड है और नीचे प्लस जेड है तो ये कट जाएगा। टू वाई में से वाई घटेगा तो वाई केवल बचेगा और अस्सी प्लस चालीस एक सौ बीस हो जाएगा। वाई का मान हमें क्या मिल गया, वाई का मान हमें मिल गया एक सौ बीस। ध्यान से समझिएगा, वाई का मान हमें क्या मिल गया, एक सौ बीस। अब इस वाले इक्वेशन में y का मान जब मैं एक सौ बीस रखता हूं तो एक सौ बीस में से चालीस घटेगा तो अस्सी बचेगा, अस्सी गुणे दो, अस्सी गुणे दो एक सौ साठ हो जाएगा, यानी z का मान हमें कितना मिल गया, एक सौ साठ मिल गया। Y का मान एक सौ बीस, z का मान एक सौ साठ। अब x का मान कैसे निकालेंगे, देखिए इस वाले इक्वेशन में x plus चालीस बराबर y दिया गया है तो x बराबर क्या हो जाएगा, y minus चालीस। y का मान एक सौ बीस था तो उसमें से चालीस घटाएंगे तो x का मान क्या आ जाएगा, x का मान आ जाएगा अस्सी आ जाएगा, x का मान अस्सी आ जाएगा। हमसे प्रश्न क्या पूछा गया था कि तीनों को मिलाकर के कुल कितने पैसे हैं, तो तीनों को जोड़ देंगे तो 80 और प्लस 120 200 हो गया और प्लस 160 360 हो जाएगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर सी 360 इसका बिल्कुल सटीक उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, किसी परीक्षा में एक विद्यार्थी प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक पाता है और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए उसका एक अंक कटता है। यदि वह सभी पचहत्तर प्रश्नों के उत्तर देता है और 125 अंक प्राप्त करता है तो उसके सही उत्तरों की संख्या क्या है। ध्यान से समझिएगा, वो टोटल सभी प्रश्नों को हल करता है, यानी कि टोटल पचहत्तर प्रश्न थे, सभी को हल कर रहा है। अगर सभी को हल कर रहा है और अगर सभी सही उत्तर होते तब उसको कितना मिलता, पचहत्तर गुणे चार मिलता, यानी कि तीन सौ अंक मिलता। लेकिन उसको मिला कितना है, केवल एक सौ पच्चीस अंक मिला है, यानी कि टोटल सही करने पर उसको तीन सौ अंक मिलता और मिला उसको कितना है, एक सौ पच्चीस। इसमें से अगर हम लोग घटा दें तो कितना आ जाएगा, दस में से पांच जाएगा पांच, यहां बचेगा नौ में से दो जाएगा सात और यहां बचेगा दो में से एक जाएगा एक। एक सौ पचहत्तर अंक उसका कट गया। क्यों कट गया? क्योंकि निगेटिव मार्किंग था। अब टोटल एक सौ पचहत्तर अंक उसका माइनस होकर के कट गया। ये कैसे कटा? निगेटिव मार्किंग से। देखिए अब जो उत्तर उसने गलत किया था उसका जो चार अंक हमने पहले जोड़ा था वो तो कटी कटेगा ही कटेगा, क्योंकि गलत उत्तर का तो अंक मिलेगा नहीं। ऊपर से गलत उत्तर देने के लिए पेनाल्टी एक रुप एक नंबर और कटेगा, यानी कि अब टोटल पांच नंबर कटेगा एक गलत प्रश्न पर। टोटल पांच नंबर कैसे? क्योंकि चार अंक तो उसका अंक हमने तीन सौ में पचहत्तर गुणे तीन किया था तो तीन सौ जो अंक आया था, पचहत्तर गुणे चार जो किया था तीन सौ जो अंक आया था, उसमें से जो हम ये मान करके चल रहे थे कि सभी उसने सही किया है, लेकिन चूंकि अब इसमें निगेटिव मार्किंग की वजह से कट गया है तो एक प्रश्न गलत करने पर, एक प्रश्न गलत करने पर जो चार अंक उसका नंबर है वो तो कटेगा ही कटेगा, निगेटिव मार्किंग का एक नंबर और कट रहा है ना, यानी टोटल पांच नंबर कटेगा। टोटल उसका निगेटिव मार्किंग में एक सौ पचहत्तर नंबर कट गया। और प्रश्नों की संख्या निकालने के लिए पांच से हम लोग भाग दे देंगे, पांच से भाग दीजिए तो कितने बार में जाएगा, पांच तिहाई पंद्रह, दो बचा पचास पच्चीस, यानी पैंतीस प्रश्न उसने गलत किया था। गलत क्यों? क्योंकि ये निगेटिव मार्किंग की वजह से 175 अंक जो कटा उसी की तो वैल्यू हम लोग निकाल रहे हैं। तो टोटल उसने गलत प्रश्न कितने किए? 35 प्रश्न गलत किए थे। टोटल प्रश्न 75 थे, जिसमें से उसने 35 गलत कर दिया, तो उसके पास टोटल सही प्रश्न कितने थे? 40 उसने बिल्कुल सही प्रश्न किए थे। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों प्रश्न संख्या 90 से बानवे तक दिए गए एक प्रश्न पर आधारित पूछा गया था, जल्दी से इसको पढ़ लेते हैं। कहा जा रहा है कि छह किताबें एक के ऊपर एक के ऊपर एक रखी गई हैं, इतिहास की किताब लेखा के ठीक ऊपर है, लेखा के ठीक ऊपर इतिहास है। तो मान लीजिए यहां पर मैं लेखा कर रहा हूं तो इसके ठीक ऊपर क्या हो जाएगा? इतिहास हो जाएगा। यहां तक क्लियर? आगे पढ़िए, कहा यह जा रहा है कि गणित की किताब पंजाबी और उर्दू के ठीक बीच में है। गणित की किताब मान लीजिए मैं यहां पर बना रहा हूं तो कहा यह जा रहा है कि पंजाबी और उर्दू के बीच में है। तो मान लीजिए मैं यहां पर उर्दू मान ले रहा हूं और ऊपर पंजाबी मान ले रहा हूं, इस प्रकार से। तो गणित की किताब पंजाबी और उर्दू के बीच में हो गई, ठीक है। आगे पढ़िए, अंग्रेजी इतिहास और पंजाबी के बीच में है। इतिहास तो हमारा यहाँ पर था, यहाँ पर था और पंजाबी यहाँ पर था। अब इसके बीच में तो आ नहीं सकती ना आ, किसका बुक। यहां पर बोला गया था अंग्रेजी इतिहास और पंजाबी के बीच में, इतिहास यहां पर है, पंजाबी यहां पर है, तो इसके ठीक बीच में अंग्रेजी कहां पाएगी? ये तो हो नहीं पाएगा। इसलिए हमें रिवर्स जाना पड़ेगा। और आपको एक यहां पर जो चीज देखने को मिली थी कि गणित की किताब जो उर्दू और पंजाबी के बीच में था, अब ये इसके क्रम को हमें पलटना पड़ेगा। उर्दू ऊपर होगा और पंजाबी नीचे होगा। कैसे? ध्यान से समझिएगा, यहां पर चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। अब आपका उर्दू ऊपर हो जाएगा, क्या होगा? उर्दू आपका ऊपर हो जाएगा और नीचे आपका पंजाबी हो जाएगा। ऐसा मैंने क्यों किया? इसलिए किया क्योंकि वो कंडीशन तो अभी भी फुलफिल कर रहा है कि गणित उर्दू और पंजाबी के बीच में है, और इसके बाद वाला जो कंडीशन दिया गया था अंग्रेजी इतिहास और पंजाब के पंजाबी के बीच में है। तो देखिए इतिहास यहां पर हो गया और पंजाबी यहां पर हो गया, यानी इसके बीच में हमारा अंग्रेजी हो गया। ये आपका सही क्रम हो जाएगा, ठीक है। अब पूरा सही से बैठ गया। अब चलिए इस पर आधारित प्रश्नों को देख लेते हैं। नब्बे नंबर का प्रश्न दिया गया था, कौन सी किताब गणित और अंग्रेजी किताबों के बीच में है? गणित यहां पर है और अंग्रेजी यहां पर है, इनके बीच में कौन सा है? आप कहेंगे कि पंजाबी है। पंजाबी दिए गए विकल्प में, पंजाबी दिए गए विकल्प में नहीं दिया गया है, इसलिए हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, यहां पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इक्यानवे नंबर का प्रश्न देखिए, कौन सी किताब सबसे नीचे है? तो सबसे नीचे क्या है? लेखा है, तो बी वाला हो जाएगा। इसके बाद से देखिए हमसे पूछा गया था बानवे नंबर प्रश्न में कि कौन सी किताब सबसे ऊपर है, तो सबसे ऊपर क्या है? उर्दू है। सबसे ऊपर क्या है? उर्दू है। तो दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है उर्दू, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, आशीष अपने घर से सुबह, ये मिसप्रिंट है, छह बज के चालीस मिनट यहाँ पर है। आशीष सुबह अपने घर से छह बज के चालीस मिनट पर निकलता है, पच्चीस मिनट में वो कुणाल के घर पहुंचता है। इसके बाद वे मिल करके पंद्रह मिनट में नाश्ता खत्म करते हैं और ऑफिस के लिए निकलते हैं। नाश्ता खत्म करके ऑफिस के लिए निकल जाते हैं, जिनमें उन्हें पैंतीस मिनट का समय लगता है। ऑफिस के लिए निकलते हुए वह सुबह कितने बजे कुणाल के घर से निकले थे?
यानी कि ऑफिस पहुंचने में जो 35 मिनट का समय लग रहा है इसका कोई रोल ही नहीं है, क्योंकि प्रश्न में हमसे ये पूछा गया कि कुणाल के घर से वो कितने बजे निकले थे, ठीक है। तो देखिए छह बज के चालीस मिनट पर आशीष निकला था और उसको 25 मिनट लगा कुणाल के घर पर पहुंचने में, यानी कि देखिए छः चालीस में अगर मैं 25 जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा, ये पैंसठ मिनट हो जाएगा और 60 मिनट पर एक घंटा हो जाएगा, यानी कि सात तो ये बच जाएगा और पाँच मिनट और सात बज के पाँच मिनट पे वो कुणाल के घर पे पहुंचा। उसके बाद से पंद्रह मिनट में दोनों नाश्ता को ख़त्म करते हैं, तो पंद्रह मिनट और मैं जोड़ दे रहा हूं तो सात बज के बीस मिनट का समय हो जा रहा है। सात बज के बीस मिनट पर वो नाश्ता खत्म करके ऑफिस के लिए निकल जाते हैं। और यही हमसे पूछा गया था कि सुबह कितने बजे कुणाल के घर से निकलते हैं, तो सात बज के बीस मिनट पर। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, बच्चों की एक कतार में कशिश बाएं से पांचवें और मोना दाएं से छठवें स्थान पर बैठी है। जब वे आपस में अपना स्थान बदल लेती हैं तो कशिश बाएं से तेरहवें स्थान पर आ जाती है, तो दाएं से मोना का स्थान क्या होगा? ध्यान से समझिएगा। एक यहाँ पर इस प्रकार से कतार है जिसमें जो कशिश है वो बाएं से, मान लीजिए ये कशिश बैठी है, बाएं से वो पांचवें नंबर पर बैठी है, मतलब इधर से, और यहाँ पर कोई मोना है जो कि दाहिने से छठे नंबर पर बैठी हुई है। अब आगे पढ़िए, जब वे आपस में अपना स्थान बदल लेते हैं, यानी स्थान बदलेगा तो यहाँ पर मोना आ जाएगी और यहाँ पर कशिश आ जाएगी, ठीक है, बदल लेती है तो कशिश बाएं से तेरहवें स्थान पर हो जाती है। अब कशिश का ये स्थान है, अब इसका पोजीशन हमें बाएं से तेरहवें नंबर पर दिया गया है, ठीक है, तेरहवें स्थान पर आ जाती है। तो दाएं से मोना का स्थान क्या होगा, यानी कि ये जो स्थान है इसका दाएं से स्थान क्या होगा, ये हमसे पूछा जा रहा है। ध्यान से समझने वाली बात यह है कि देखिए यहाँ पर जो स्थान बदलने के बाद से जो कशिश का पोजीशन यहाँ पर तेरहवें नंबर पर था और पहले से मोना के स्थान पर ही तो आई है, यानी कि मोना दाहिने से छठवें नंबर पर थी और उसी के स्थान पर कशिश आ गई है, यानी कि कशिश का पोजीशन हम लोग बाएं से भी और दाहिने से दोनों पता हो गया। तो हमें टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं ये पता कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि दाहिने से इसका पोजीशन कशिश का अब छठा है और बाएं से कितना है, तेरह है, और इन दोनों को जोड़ करके एक माइनस कर देंगे तो टोटल बच्चों की संख्या में पता चल जाएगी छः तेरह छः उन्नीस और एक घटाएंगे तो अट्ठारह आ जाएगा, यानी कुल बच्चों की संख्या अट्ठारह हो गई। कुल बच्चों की संख्या अट्ठारह है। हमसे क्या पूछा गया था कि दाएं से मोना का स्थान क्या होगा, मोना यहाँ पर है और दाहिने से स्थान पूछा गया। टोटल देखिए बाएं से इसका स्थान, बाएं से इसका स्थान कितना है, पांचवा है। क्यों? क्योंकि कशिश की ही जगह पर तो आई है, तो पांचवा प्लस दाहिने से स्थान हमें पूछा जा रहा है, तो मान लीजिए मैं उसको एक्स मान ले रहा हूं और माइनस वन बराबर टोटल बच्चों की संख्या जो कि हमने कितना निकाला है, अट्ठारह निकाला है, तो पांच में से एक घटाएंगे तो चार बचेगा और चार उधर जाकर के माइनस होगा तो एक्स का मान अट्ठारह में से चार जाएगा तो चौदह आ जाएगा। यानी एक्स हमने क्या माना था, एक्स यही तो था कि मोना का दाहिने से पोजीशन, जिसका उत्तर हमें कितना मिल रहा है, चौदहवां। तो दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सटीक जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, परिवार में दादी पिता माता, चार बेटे और उनकी पत्नियां हैं। एक बार यहाँ पर कुछ मिसप्रिंट है। परिवार में दादा दादी और माता पिता और चार बेटे, उनके पत्नियां तथा प्रत्येक बेटे का एक बेटा और दो बेटियां मौजूद हैं। परिवार में कुल मिलाकर के कितनी महिलाएं हैं ये हमसे पूछा जा रहा है। तो देखिए, एक तो सबसे पहले कहा क्या जा रहा है कि दादा दादी, तो दादी एक महिला हो गई, तो एक महिला दादी हो गई। उसके बाद से माता पिता में माता जो है वो एक महिला और हो जाएंगी। उसके बाद से चार बेटे और उनकी पत्नियां, जब चार बेटे हैं तो उनकी प्रत्येक की एक एक पत्नी होगी, यानी कि चार पत्नियां जो है वो अलग अलग चार महिलाएं हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद से कहा गया है कि प्रत्येक बेटे का एक बेटा, अब जो यहाँ पर चार बेटे थे जिनकी चार पत्नियां अलग अलग हैं, उनमें प्रत्येक का एक बेटा, बेटे का एक बेटा, प्रत्येक बेटे का एक बेटा और दो बेटियां मौजूद हैं। तो बेटों से तो हमें मतलब नहीं है, बेटियों से मतलब है। तो यहाँ पर प्रत्येक का कितना बेटी है, दो बेटी है प्रत्येक का। तो देखिए इसके भी दो बेटी हो जाएगी, इसकी भी दो बेटी हो जाएगी, इसकी भी दो बेटी हो जाएगी। अब टोटल काउंट कर लीजिए कितनी महिलाएं हो गई, क्योंकि यहाँ पर सभी महिलाओं को मैंने कंसीडर कर लिया। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। टोटल महिलाओं की संख्या कितनी हो जाएगी, चौदह। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर ए चौदह इसका बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दया का एक भाई है अनिल। यहाँ पर मैं बनाते चल रहा हूँ ताकि चीज़ें आपको क्लियर हो जाएं। दया का भाई अनिल है, यानी इनके कोई माता पिता होंगे और उनसे दूसरी संतान अनिल है, तभी तो दया अनिल का भाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। आगे पढ़िए, दया चंद्रा का बेटा है, दया बेटा है चंद्रा का, यानी इससे ऊपर होगा तो चंद्रा यहाँ पर कहीं पर होंगे। और देखिए विमल चंद्रा का पिता है, यानी चंद्रा का पिता कौन हो गया, विमल हो गया। अब आगे पढ़िए, रिश्ते में अनिल विमल का क्या लगेगा। तो देखिए विमल के पिता चंद्रा है, चंद्रा के पिता दया और अनिल है। तो जाहिर सी बात है कि अनिल जो है वो विमल के क्या लगेंगे, तो अनिल जो है वो पोता लगेगा। किसका, विमल का। क्यों पोता लगेगा, क्योंकि यहां पर क्लियर कर दिया गया है कि पहले ही लाइन में कि दया का भाई है अनिल, यानी अनिल मेल था, अनिल मेल था और विमल जो थे यहां पर दादा थे, क्योंकि यहां बोला गया ना कि विमल पिता, चंद्रा के पिता विमल है, तो विमल जो है वो मेल हो गए और अनिल भी मेल है, तो पिता के पिता दादा लगते हैं और इस लिहाज से अनिल जो लगेगा वो पोता लगेगा। तो दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर बी पोता इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों KVS PRT 2015 प्रश्न पत्र के मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग पेपर के सेकंड पार्ट का कंप्लीट paper solution आपने देखा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप अभी तक जितने भी KVS PRT के पेपर हुए हैं उन सबका कंप्लीट paper solution डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।